हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं जोतिश रतन लाइव चैनल के इस कारेकरम में हमारे सभी तर्शकों का बहुत-बहुत हारदिक स्वागत और अभी नंदन तो साथियों हमारी जो ये चर्चा चल रही है अलग-अलग जो लगन है लगन कुंडियां है उन में बनने वाले राजयोग और उनके राजयोगों से मिलने वाले परिणाम के उप्र चर्चा चल रही है और जैसा कि हमने बहुत पहले आप से कहा भी है कि हम मेश राज्ची से लेकर यानि मेश लगन से लेकर और मीन लगन तक सभी लगन के जो अलग-अलग राजियों बनते हैं और उनके कारण जीवन में जो व्यक्ति को उसका राब प्राप्त होता है उसके हम आप से विश्तार से चर्चा करेंगे और प्रत्यक लगन का अलग-लग वीडियो आपक धनू लगन के जो जातक हैं, उनके कुंडली में बनने वाले राजियोगों के विशे में हैं, और किन किन ग्रहों के कारण, वो राजियोग का निर्माण होता है, और उसके क्या फलित होते हैं, इसकी चर्चा आज आपसे करेंगे, और साथ मैं आपसे ये भी अनुरूत कि जो भी दर्शक हमारे इस कार्य करम को देख रहे हैं वे सभी अपनी जनब पत्रिगाएं अगर हैं उनके पास तो उसको खोल लें और खोल करके हमारे प्रोग्राम को देखें जो कि हम अभी आपको बताने समझाने जा रहे हैं क्योंकि हो सकता है कि आज हम जो धनू लगन के विश्य में चर्चा कर रहे हैं आपकी ही कुंडली धनू लगन की हो तो इससे बड़ा आपको आसानी हो जाएगी समझने में अगर आपकी भी कुंडली धनू लगन की ही है और वो कैसे मालूम होगा आपको कि आपकी कुंडली धनू लगन की है वो हम यहाँ समझाएंगे आ आपको बहुत आसानी से आपके समझ में आ जाएगा तो देखिए अब जो धनू लगन की बात चली रही है तो सबसे पहले तो हम आपको बताना चाहेंगे कि धनू राशी जो होती है उनका जो चिन होता है वो तीर कमान है आपने देखा होगा जब राशी फल देखते हैं आप तो पृतियक राशी के सामने उसका एक चिन होता है बना हुआ तो यह धनू राशी का चिन है तीर कमान और अब क्योंकि धनू लगन की विशह में हम चर्चा कर रहे हैं तो इसके विशह में हम ये भी आपको बताना चाहते हैं कि धनू लगन के जो जातक होते हैं इनका सोभाव और व्यक्तित्व किस प्रकार का होता है तो एक छोटी सी चर्चा हम आपको इस विशय पर भी करना चाहते हैं तो आएए जानते हैं धनु रगन के जो जातक होते हैं उनका व्यक्तित्व एवं उनका सोभाव देखिए इस राशी के जातकों का जो शरीर है वो काफी सुगठित होता है और संतुलित होता है ये व्यक्ति बड़े विद्वान और पृतिभा शाली होते हैं इनके अंदर पृतिभा बड़ी कूट-कूट करके भरी होती है ये लोग अधिकतर सुन्दर देखने में और गौ होता है और अधिकतर मात्रा में और ये सुन्दर होते हैं और जो इनका मस्तेश्क है वो भी काफी उंचा होता है चोड़ा होता है ये साहसी किसम के व्यक्ति होते हैं एवं किसी भी परिस्तिती में हार ना मानने वाले होते हैं हार मानना आसानी से इनको पसंद नहीं है जो इनका confidence label है, वो पूरा भरपूर होता है, मतलब आत्म दिश्वास से ये भरे पूरे होते हैं, कोई भी निर्णे, सोच विचार के बाद ही लिया करते हैं ये लोग, साथ में ये बड़े उधारवादी भी होते हैं, by nature, एवम आध्यात्मिक किसम के भी होते हैं, आध्यात् रूची होती है, ये विपरीत परिस्थित्यों में भी हिम्मत नहीं हारते, तथा सफलता भी प्राप्त करते हैं, और इस लगन के जो व्यक्ति हैं, अधिकतर मात्रा में उनको आस्तिक देखा गया, नास्तिक नहीं देखा गया, इस लगन के जो जातक हैं, उनको आस्तिक ही देखा गया, धरम में पूरी रुची होती है, अपने जो भी उनका धरम है, उसको पूरी तरह से उसमें उनकी आस्था होती है, ये छोटी सी चर्चा हमने आपको की थी धनुलगन के जो जाता है उनकी विशह में, तो आईए, अब आपने जो अपनी कुंडली खोली हुई है, अब वो जड़ा थोड़ा सा उस पर ध्यान दीजिए, और इधर देखिए, जैसा कि ये चार्ट आप देख रहे हैं इस बोर्ड पर, ये चार्ट जो है, इसमें बारा खाने हैं, यानिके बारा घर, यानिके एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ज्यार और बारा, ये बारा भाव हो गए, जो भी पत्रिका होती है, कुंडली होती है, उसमें बारा घर होती है, बारा भाव, और ये जो भाव है, ये वाला, ये प्रिथम भाव है, इसको कुंडली का फर्स्ट हाउस कहते हैं, अब क्योंकि ये फर्स्ट हाउस है, तो इसी को ही ल लगन भाव में लिखा होता है उसी लगन की ही वो पत्री का कहलाती है मान लीजिए जैसे कि अब यह हमारी चर्चा हो रही है धनू लगन के उपर तो धनू लगन नो नंबर की राशी हुई अगर यहां पर नो नंबर लिखा हुआ है पहले फर्ष्ट हाउस में लगन भाव में तो यह पत्री का धनू लगन की कुंडली कहलाएगी इतनी बात तो अगर आपके भी कुंडली में पर्थम भाव में मतलब फर्ष्ट हाउस में लगन भाव में यह नो लिखा हुआ है तो आपकी कुंडली का धनोलगन की है यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी अब आगे की चर्चा करते हैं अब क्योंकि यह प्रथम भाव है यह दुतिय है यह हमने आपको बता दिया किरमानुसार अब क्योंकि यह सेकंड हाउस है और यहां जो है नौ लिखा हुआ है तो आप सिक्वेंस राशी यह हो गई थर्ड हाउस में यह हो गई मीन राशी फोर्थ हाउस में यह मेश राशी हो गई फिफ्थ हाउस में और यह मृष्णप राशी हो गई सिक्स हाउस में यानि शेष्ट भाव में चटे भाव में और यह मिथुन हो गई सेविंध हाउस में सब्तम भाव में और यह हो गई करग अश्टम भाउ यानी 8 था उस में और यह हो गई सिंघ राशी नवं भाउ 9 था उस में यह हो गई कन्या राशी 10 थाउस जिसको हुँझ दशम भाउ भी कहते हैं और यह तुला राशी आ गई पर एक आदश भाव जानी के 11th house और अंत में ये विरिश्चिक राशी आ गई दो आदश भाव में यानी के 12th house में तो ये जो कुंडली अब आप देख रहे हैं सारी राशियां पूरे बारे भाव में हो गई हैं बारे राशियां और क्योंकि पहले भाव में पर्थम house में पर और मित्रों धनू लगन यानी धनू राशी के स्वामी कौन होते हैं गुरू ब्रस्पती होते हैं तो अब क्योंकि यहां पर धनू है राशी उसके स्वामी गुरू ब्रस्पती हुए तो लगनेश जो हुए वो गुरू ब्रस्पती हुए लगनेश का मतलब होता है कि जो प लई इंहें पूरी कँडली को गवर्न करेंगे वह भू करते हैं, शुक्रह, कौन सा है इस कंडली के लिए, नो के नोगरों में, वो भी गुरु इही है, गुरु ही इस कंडली के लिए शुग्रह माने का है, शुक्र जो है वो अकारक है कारक नहीं है और दिशा इस राशी की जो है धनूर राशी की वो पूर्व है इस्ट ये इसकी दिशा है अब हम आपसे आगे चर्चा करने जा रहे हैं राजयोगों के विशे में कि किन और कौन से ग्रह ऐसे हैं कि अगर यहां पर वो जहां जहां पर भी बैठते हैं तो वो तब राशयोगों का निर्मान करते हैं तो आईए अब हम आपसे उन ग्रहों की ही चर्चा कर रहे हैं जो इस धनूर लगन की कुंडली में राशयोगों का निर्मान करते हैं तो देखिए आपको इतना बता दें कि राजयोग हमारे जोतिष शास्र में बहुत है बहुत राजयोग है और ये जो हम राजयोगों की चर्चा कर रहे हैं उनमें से कुछ प्रमुख राजयोग हमने लिए हैं जिनकी चर्चा आपके साथ हो रही है ये कुछ प्रमुख राज पहला राजयोग की चर्चा कर रहे हैं आपसे कि अगर सूर्य नवम भाव नाइन्थ हाउस में अपने ही घर में बैठे हैं ये उनकी राशी है सिंग राशी के स्वामी होते हैं सूर्य और सूर्य बैठ गए अपने ही घर में जब सूर्य अपने घर में बैठ गए तो ये भी अपने आपने एक बहुत शुब हो गया, इस जातक के लिए, धनुल लगन के कुंडली के जातक के लिए, अगर महाँ पर सूर्य बैठे हैं, तो उस जातक के लिए बहुत ही शुब हो गया, ऐसा व्यक्ति जीवन में अपने मान सम्मान प्राप्त करता है, अच्छा, अब राजियोग, मान लीजिए, यहाँ पर गुरु ब्रस्पती बैठ गए साथ में सूर्य के, अब यह बन गया एक राजियोग, बहुत सुंदर राजियोग, और जब आपकी कुंडली में भी अगर इस प्रकार का राजियोग है, दर्शकों, तो मान के चलिए, कि जीवन में आ आपके भाग्य के बल पर आप बहुत आगे बढ़ेंगे, आपका भाग्य कदम कदम पर आपका साथ देगा, भाग्य का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा, पूरे जीवन बर, यानि कि ऐसे व्यक्ति कह सकते हैं हम बड़े आराम से, बहुत भाग्यशाली कहलाते हैं, बहुत भाग्यशाली, व्यक्ति होते हैं ऐसे, जो धनूर लगन की कुंडली में, नवम भाव में सूर्य और गुरु एक साथ बैठ जाएं, तो ये बड़ा प्यारा राज्यूग हो गया, अब दूसरा राज्यूग बताते हैं आपको, आप देख रहे हैं ये, पंचम भाव, फिफ्थ हाउस है, यहाँ पर मेश राशी है, एक नमबर लिखा हुआ है, मेश राशी हो गई, अब मेश राशी के स्वामी मंगल होते हैं, अब मंगल यहाँ पर बैठ गए हैं, इस पंचम भाव में, तो पहली बात तो यह हो गई कि मंगल अपने आप में बहुत ताकतवर हो गए अपने ही घर में बैठ गए और सूर्य उनके मित्र परम मित्र और जैसा कि मैंने कहा कि वो नवम भाव के भी स्वामी है वो भी हाँ करके बैठ गए तो ये भी एक बहुत सुन्दर राजयोग बना इस प्रकार का योग अगर आपके भी कुंडली में है तो मित्रो इसका फलिद बताते हैं आपको कि जब इस प्रकार का योग जाथ कि कुंडली में होगा राजयोग तो ऐसा व्यक्ति अपने उच्च शिक्षा को प्राप्त करेगा उच्च से उच्च शिक्षा प्राप्त करेगा यानि कि पी एच्डी डॉक्ट्रेट और भी जो भी हायर अजूकेशन जिसको हम बोल देते हैं बहुत ही उसको अपने जीवन में अपने शिक्षा के दम पर अपने बुद्धी बल के दम पर वह व्यक्ति बहुत एवार्ड प्राप्त करता है उसको एवार्ड मिलते हैं पुरस्कार मिलते हैं अपने कावलियत के लिए ऐसा व्यक्ति जाना जाता है और अपनी कावलियत के दम पर वो व्यक्ति जीवन में सफलता है प्राप्त करता है उन्नती प्राप्त करता है और उसको बड़े अच्छे उन्नती के अफसर प्राप्त होते हैं तो यह दूसरा राजयोग था और ऐसे व्यक्तियों की संतान भी बड़ी बुद्धिमान और बहुत शिक्षित होती है तो यह दूसरा राजयोग हो गया धनुलगन के कुंडली में अब आपको बताते हैं कि यहाँ पर यह नवम भाव में अगर बुद्ध बैट जाएं यह बहुत सुन्दर राजयोग हो गया इस प्रकार का योग अगर आपके कुंडली में है तो मान लीजिए कि व्यक्ति अपने विभाव में जहां पर भी वो कार्यरत है अपने कार्यों के लिए जाना जाएगा पहचाना जाएगा लोगों में वो हजार आदमियों में दूर से उस लोग उसको पहचानेंगे कि यह है वो व्यक्ति इस प्रकार का होता है और अगर यही यह चौथी यह तो तीसरी इस्सिती थी और अब जो है आपको बताते हैं चौथी इस्सिती राजियों की के सूर्य है अगर यहां बैठ जाएं और साथ में उसके बैठ जाएं आपके बुद्ध भी यही सूर्य बुद्ध यहां बैठ जाएं तो भी बहुत शुफल और यहां बैठ जाएं तो जा तक सरकारी नौकरी में बहुत उच्पत पर जाता है और सरकारी में नहीं भी अगर किसी कारण तो जिस विभाग में भी वो है, वो शिखर तक जाता है, बहुत आगे तक जाता है, अपने जीवन में, अपने विभाग में, कार्य छेत्र में, सफलता है, अर्जित करता है, बहुत, बहुत सुन्दर राजयोग, तो देखिए, जैसा मैंने कहा कि राजयोग तो बहुत है, औ अगर यहां पर दौनों में से एक भी ग्रह हो, हमने तो दौनों की चर्चा किये, लेकिन अगर दौनों में से एक भी ग्रह होगा, खाली अकेले अगर सूरही होंगे, या खाली बुद्धी होंगे, समझ लीजे वो भी कम नहीं है, वो भी आपके लिए बहुत शुप कि आप शिखर पर जाने वाले हैं अपने कार्य छेतर में, जो भी कार्य आप जीवन में करेंगे, आप पॉलिटिक्स में हैं, या आप किसी सरकारी विभाग में हैं, या कोई आप अपना व्यापार कर रहे हैं, बहुत उच्छे दरजे का खोगा, उच्छे दरजे का, सूर्य मंगल बताए, इधर सूर्य बुद्ध बता दिया, तीसरा चौथी सिती यह बनता दिया, तो देखिए राजयोग तो जैसा मैंने कहा हमारे जोतिश शास्त में, बहुत राजयोग हैं, कोई कमी नहीं है, लेकिन उनमें से कुछ प्रमुक राजयोग हैं, और जब धन राजयोगों का निर्मार हो रहा है, तो आप बहुत भागशाली व्यक्ति हैं, बहुत अत्यंत भागशाली, और ऐसे माता पिता को भी अपनी संतान पर बहुत गर्व होता है, ऐसा जीवन में ये करते हैं, तो देखिए ये है राजयोग, लेकिन अब इसके थोड़ा सा अल जो बता रहे हमारी कुंडली में, और हम भी देख रहे हैं, आपके बताने के साथ साथ के हाँ है, हमारी कुंडली में ये इस से थी, जैसा आप बता रहे हैं बोर्ड पर, लेकिन अभी तक तो ऐसा कुछ हमें तो देखने माया है नहीं अपने जीवन में, जीवन तो साधरन तरीके से चल रहा है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही हैं आप, अपनी जगा, वो कब होता है फलित, ये आपको बताएं, जिन ग्रहों के कारण हमने राजियों बताया है, आपको सूर्य मंगल, सूर्य वुद्ध, जहां जहां पर भी बैठें सूर्य गुरू, जब जब इन ग्रहों की दशाएं जीवन में आपके आएंगी, तब तब उस प्रकार के फल आपको परिणाम आपको प्राप्त होंगे, जैसे हम बता रहे हैं राजियों के कारण जो प्राप्त होते हैं, वो कब प्राप्त होंगे, जब जिन ग्रहों ने राजियों बनाया ह जो उसकी दशा जीवन में आएगी तब आपको स्वेते ही वो सारी चीज़े प्राप्त होंगी जिनकी चर्चा हमने किये लेकिन अगर वो दशाएं भी आगई जिन्होंने राजयोग बनाया है और फिर भी कुछ खास परिणाम आपको प्राप्त नहीं हो पा रहे है तो इसका मतलब ये है कि कुछ अन्यत रूटियां भी कुंडली में मौझूद हैं बड़ी जिनका की निराकरण बहुत आवश्यक है अगर आप उन राजयोगों का पूर्ण रूप से शुप फल प्राप्त करना चाहते हैं तो वो जो कमिया खामिया कुंडली के अंदर हैं जो दोश हैं उनको भी दूर करना होगा ताकि राजयोग का फल आप पूर्ण प्राप्त जीवन में कर सकें और इसके लिए फिर क्या करना होगा उसके लिए यही करना होगा कि देखे जो आपकी कुंडली है वो तबी पता लग पाएगा कि कहा दोश है क्या क्या तूरूटी आएं क्या क्मिया है जब उसका फूरी तरह से विवेशन किया जाए उस कुंडली का पूरा एनालिसिस किया जाए तभी पता लगेगा और ये कुछ मुश्किल काम नहीं है बहुत आसान है कोई दिक्कत नहीं है अगर इस प्रकार के भी कोई तुरूटी कमी रह गई है तो उसका उपाय है और उपाय करके आप इनका समय वेश्ट ना करें इनका पुझा पूज जो मिलने वाला होता है, जो नहीं मिल पा रहा किसी कारण से, जो कारण हमने बताएं तो वो भी आप प्राप्त कर पाएंगे अगर सही समय पर आपने उपाय कर लिए तो अगर आप भी इस प्रकार की कोई जिग्या सा आपके अंदर हैं तो हमारे जो नीचे fix करवा सकते हैं हमसे मिलने के लिए और अपना horoscope अपनी कुंडली अपनी जनम पत्री का हमें दिखा सकते हैं और दिखाने के पश्चाथ उसमें आपको पता लग जाएगा कि कहां क्या कमिया हैं और क्या आगे आप और जानना चाहते हैं यह सभी की चर्चा आप कर सकते हैं हमारे साथ मिल करके और अपनी कुंडली को और अधिक अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और क्या उपाय हैं वोई भी आपको बताए जाएंगे ताकि आप इन बने हुए राजयोगों का शुफल अपने जीवन में पूर्ण रूप से प्राप्त कर सकें तो यह थी चर्चा मित्रों आज धनू लगन के जो जातक हैं उनके कुंडली में बनने वाले जिन ग्रहों के कारण राजयोग बनते हैं उनकी चर्चा उम्मीद है आपको पसंदाया होगा यह प्रोग्राम हमारी यह चर्चा जो है पूरा मीन लगन तक हम बताएंगे जैसा कि हमने आरम में को बिराम देने का इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद जै माता दी